देश में मोदी और प्रदेश में योगी भाजपा के सांसदों, विधायकों और कार्यकर्ताओं से अनुशासित रहने का निर्देश देते रहते हैं, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है। पार्टी के नेताओं और उनके परिवार के लोगों पर लगातार शोषण, ठेकेदारी और अवैध खनन के आरोप लगते रहते हैं। ताजा मामला कैसरगंज के बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के बेटे करण भूषण शरण सिंह का है, जिनके ऊपर जिला प्रशासन ने आरोप लगाया है कि उन्होंने नरेंद्र मेमोरियल निजी आईटीआई के बगल में सामान्य बालू का अवैध तरीके से भंडारण किया है। ये उस परिस्थिति में है जब प्रदेश सरकार ने बालू डंपिंग, बालू परिवहन और खनन को पूरी तरह से अवैध कर दिया है। हालांकि इस मामले में जिला प्रशासन ने कार्रवाई करते हुए सांसद और उनके बेटे को नोटिस थमाया है और सात दिन के भीतर जवाब मांगा है।
कार्रवाई उसमें देखिए तेरह तारीख को ही हो गई है। जो इस्माइलपुर जो N M I T I I T I college है, उस पर बालू डंप किया गया है। अब जब हम लोग जांच पे गए थे तो हम लोगों ने पता किया वहाँ किसी से, तो उन्होंने बताया कि भाई दुर्गागंज के जो पट्टेधारक हैं उन्होंने यहाँ बालू ये डंप किया है। तो हम लोगों ने उनको भी नोटिस जारी कर दिया है। अठारह तारीख में, सत्रह या अठारह तारीख में नोटिस जारी कर दिया, उनसे जवाब लिया जाएगा। जवाब लेने के बाद हम लोग अग्रिम कार्रवाई करेंगे। उस जगह के लिए कोई भंडारण लाइसेंस स्वीकृत नहीं है। इनका एक भंडारण लाइसेंस तुरकौली में स्वीकृत किया गया था। तुरकौली में भी बालू भंडार है, यहाँ भी भंडार किया गया है। तो इसको एक तरह से फ़िलहाल अभी तक तो हम अवैध ही मानेंगे, इसीलिए हम लोग इनको नोटिस जारी किया कि भाई अगर आपने ये बालू डंप किया है तो कैसे किया है, इसका जवाब दीजिए।